राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भाग दो, उच्चतर शिक्षा, अध्याय 18 उच्चतर शिक्षा की नियामक प्रणाली में आमूल-चूल परिवर्तन। तो आइए सुनते हैं इसका ध्वनि पाठ। पृष्ठ संख्या पचहत्तर।
18 उच्चतर शिक्षा की नियामक प्रणाली में आमूल-चूल परिवर्तन। 18.1 दशकों से उच्चतर शिक्षा का विनियमन बहुत सख्त रहा है, जिसे बहुत कम प्रभाव के साथ विनियमित करने का प्रयास किया गया है। विनियामक प्रणाली का कृत्रिम और विघटनकारी स्वभाव बहुत ही बुनियादी समस्याओं से प्रभावित रहा है, जैसे कुछ ही निकायों में शक्ति का अत्यधिक केंद्रीयकरण। इन निकायों के बीच स्वहितों का टकराव होता रहा है, जिसके परिणाम स्वरूप जवाबदेही की कमी व्याप्त रही है। उच्चतर शिक्षा को फिर से सक्रिय करने और इसे कामयाब करने के लिए नियामक प्रणाली को पूरी तरह से बदलने की आवश्यकता है। 18.2 उपर्युक्त मुद्दों को हल करने के लिए उच्चतर शिक्षा की नियामक प्रणाली में यह सुनिश्चित करना होगा कि विनियमन, प्रत्यायन, फंडिंग और शैक्षणिक मानकों के निर्धारण जैसे विशिष्ट कार्य विशिष्ट स्वतंत्र और सशक्त संस्थाओं और व्यवस्थाओं द्वारा संचालित किए जाएँगे। यह सिस्टम चेक एंड बैलेंस बनाने, निकायों के आपसी हितों में टकराव को कम करने और कुछ निकायों में शक्तियों के अत्यधिक केंद्रीयकरण को खत्म करने के लिए आवश्यक है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि चारों सांस्थानिक व्यवस्थाएँ जो इन चार आधारभूत कार्यों को करती हैं, स्वतंत्र रूप से अपना काम करने के साथ-साथ साझा उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए एक तारतम्यता के साथ काम करें। इन चार संरचनाओं को एक प्रमुख संस्था भारतीय उच्चतर शिक्षा आयोग यानी एच ई सी आई के तहत चार व्यवस्थाओं के रूप में स्थापित किया जाएगा।
पृष्ठ संख्या छिहत्तर।
18.3 एच ई सी आई का पहला अंग राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा विनियामक परिषद यानी एन एच ई आर सी होगा। यह उच्चतर शिक्षा क्षेत्र के लिए एक साझा और सिंगल पॉइंट रेगुलेटर की तरह काम करेगा, जिसमें शिक्षक शिक्षा शामिल है किंतु चिकित्सकीय एवं विधिक शिक्षा शामिल नहीं है, और इस तरह नियामक प्रक्रिया में दोहराव और अव्यवस्था को यह समाप्त करेगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि व्यवस्था के भीतर वर्तमान में अनेकों विनियामक संस्थान उपस्थित हैं। इस एकल बिंदु विनियमन को सक्षम करने के लिए मौजूद अधिनियमों की पुनर्संरचना और निरसन और विभिन्न मौजूदा नियामक निकायों के पुनर्गठन की आवश्यकता होगी। एन को लचीले लेकिन सख्त और सुविधात्मक तरीके से संस्थानों को विनियमित करने के लिए स्थापित किया जाएगा, जिसका अर्थ है कि कुछ महत्वपूर्ण मामले, विशेष रूप से वित्तीय ईमानदारी, सुशासन और सभी ऑनलाइन और ऑफलाइन वित्त संबंधी मसलों का स्वप्रकटीकरण, ऑडिट प्रक्रियाओं, इंफ्रास्ट्रक्चर संकाय और कर्मचारी पाठ्यक्रम और शैक्षिक प्रतिफलों को प्रभावी तरीके से नियंत्रित किया जाएगा। यह सूचना सभी उच्चतर शिक्षा संस्थानों द्वारा अपनी वेबसाइट पर और सार्वजनिक वेबसाइटों जो कि एन एच ई आर सी द्वारा संचालित की जाती है, पर मुहैया करवाई जाएँगी और समय-समय पर इन सूचनाओं को अद्यतन और सटीक रूप से उपलब्ध करवाया जाएगा। सार्वजनिक की गई सूचनाओं से संबंधित हितधारकों और अन्य लोगों द्वारा किसी भी शिकायत या गुहार को एन एच ई आर सी द्वारा सुना जाएगा और इसका हल किया जाएगा। एक निश्चित समय अंतराल पर प्रत्येक उच्चतर शिक्षा संस्थान में रैंडम तरीके से दिव्यांग छात्रों सहित चुने हुए छात्रों के मूल्यवान फीडबैक ऑनलाइन लिए जाएँगे। 18.4 ऐसे विनियमन को सक्षम बनाने की प्राथमिक प्रक्रिया प्रत्यापन होगी। इसलिए एच ई सी आई का दूसरा अंग एक मेटा एक्रेडिटिंग निकाय होगा, जिसे राष्ट्रीय प्रत्यायन परिषद यानी एन ए सी के नाम से जाना जाएगा। संस्थाओं का प्रत्यायन मुख्यतः कुछ बुनियादी नियम कायदों, सार्वजनिक स्वप्रकटन, मजबूत गवर्नेंस और परिणामों के आधार पर होगा। साथ ही यह पूरी प्रक्रिया मान्यता देने वाले संस्थानों के एक स्वतंत्र समूह द्वारा पूरी की जाएगी और एन ए सी द्वारा इस सब की निगरानी की जाएगी और इसका संचालन किया जाएगा। एन ए सी द्वारा एक समुचित संख्या में संस्थानों को मान्यता देने के अधिकार हेतु कार्य किए जाएँगे। कम समय में ही ग्रेडेड मान्यता देने के लिए एक मजबूत प्रणाली को स्थापित किया जाएगा, जो सभी उच्चतर शिक्षा संस्थानों द्वारा स्वायत्तता, स्वप्रशासन और गुणवत्ता के तय मानकों को हासिल करने के लिए चरणबद्ध बेंचमार्क तय करेगी। परिणाम स्वरूप सभी उच्चतर शिक्षा संस्थान अपनी अपनी संस्थान विकास योजना यानी आईडीपी के जरिए अगले पंद्रह वर्षों में मान्यता के उच्चतम स्तर को प्राप्त करने का उद्देश्य तय करेंगे। और इस तरह ये संस्थान एक स्वचलित डिग्री प्रदान करने वाले संस्थानों और क्लस्टर की तरह बनने के लिए प्रतिबद्ध बनेंगे। आगे चलकर यह प्रक्रिया वैश्विक मानकों के अनुसार एक द्विआधारी प्रक्रिया बन जाएगी।
पृष्ठ संख्या सतहत्तर।
18.5 एचईसीआई का तीसरा अंग उच्चतर शिक्षा अनुदान परिषद यानी एचईसीजी का गठन किया जाएगा, जो पारदर्शी मानदंडों के आधार पर उच्चतर शिक्षा के फंडिंग और वित्त पोषण का कार्य करेगा, जिसमें संस्थानों द्वारा विकसित आईडीपी और इनके क्रियान्वयन के ज़रिए प्राप्त की गई उन्नति शामिल है। एचईसीजी को छात्रवृत्ति के वितरण के लिए और नए फोकस क्षेत्रों को शुरू करने और बहुविषयी क्षेत्रों में उच्चतर शिक्षा संस्थानों को गुणवत्ता कार्यक्रमों के प्रस्तावों के साथ उनके विस्तार के लिए विकासात्मक निधियों का कार्यभार सौंपा जाएगा। 18.6 HECI का चौथा विभाग सामान्य शिक्षा परिषद जीईसी होगा। यह उच्चतर शिक्षा कार्यक्रमों के लिए अपेक्षित परिणाम तय करेगा, जिन्हें स्नातक परिणामों के नाम से जाना जाएगा। जीईसी द्वारा एक राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा योग्यता फ्रेमवर्क यानी एनएचईक्यूएफ तैयार किया जाएगा, जो कि राष्ट्रीय कौशल योग्यता फ्रेमवर्क यानी एनएसक्यूएफ से संगत होगा, ताकि व्यावसायिक शिक्षा को उच्चतर शिक्षा आसानी से समन्वित किए जाने में आसानी हो। इस तरह के सीखने के परिणामों के संदर्भ में एनएचईक्यूएफ द्वारा अग्रणी उच्चतर शिक्षा योग्यता का निर्देशन किया जाएगा, जो एक डिग्री या डिप्लोमा या प्रमाण पत्र के रूप में होगा। इसके अलावा जीईसी एनएचईक्यूएफ के माध्यम से क्रेडिट ट्रांसफ़र, समानक आदि मुद्दों के लिए समानुरूप और सुविधाजनक मानदंड स्थापित करेगा। जीईसी उन विशिष्ट कौशल की पहचान करेगा जो छात्रों को अपने शैक्षणिक कार्यक्रम के दौरान 21वीं शताब्दी के कौशल के साथ पूर्ण विकसित शिक्षार्थियों को तैयार करने के उद्देश्य से प्राप्त करना चाहिए। 18.7 भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद यानी ICAR, Veterinary Council of India VCI, राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद NCTE, Architecture Council COA, Pharmacy Council of India PCI, राष्ट्रीय व्यावसायिक शिक्षा और प्रशिक्षण परिषद एनसीवीईटी आदि का पुनर्गठन व्यावसायिक मानक सेटिंग निकायों यानी पीएसएसबी के रूप में किया जाएगा। वे उच्चतर शिक्षा प्रणाली में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएँगे और उन्हें जीईसी के सदस्य बनने के लिए आमंत्रित किया जाएगा। ये निकाय पीएसएसबी के रूप में पुनर्गठन के बाद जीईसी के सदस्यों के रूप में पाठ्यक्रम संरचना, शैक्षणिक मानकों को निर्धारित करने और उनके डोमेन, अध्ययन के विषय के शिक्षण, अनुसंधान और विस्तार के बीच समन्वय रखना जारी रखेंगे।
जीईसी के सदस्यों के रूप में वे पाठ्यक्रम के ढांचे को निर्दिष्ट करने में मदद करेंगे, जिसके आधार पर उच्चतर शिक्षा संस्थान अपना स्वयं का पाठ्यक्रम तैयार कर सकते हैं। इस प्रकार पीएसएसबी बिना किसी नियामक भूमिका के लर्निंग और प्रैक्टिस के विशेष क्षेत्रों में मानकों या अपेक्षाओं को निर्धारित करेगा। सभी उच्चतर शिक्षा संस्थान यह तय करेंगे कि उनके शैक्षणिक कार्यक्रम अन्य विचारों के बीच किस तरह से तय मानकों पर प्रतिक्रिया दे रहे हैं और यदि आवश्यक हो तो वे पीएसएसबी या मानक सेटिंग निकायों से सहयोग लेने में भी समर्थ होंगे। 18.8 इस तरह की संरचना विभिन्न भूमिकाओं के बीच आपसी हितों के टकराव को समाप्त करते हुए प्रत्येक की भूमिका एवं कार्यों को एक दूसरे से अलग करने के सिद्धांत को कायम करेगी। इसका उद्देश्य कुछ बुनियादी मसलों पर ध्यान देते हुए उच्चतर शिक्षा संस्थानों को सशक्त बनाना भी है।
पृष्ठ संख्या अठहत्तर।
इससे जुड़ी जिम्मेदारियाँ और जवाबदेही उच्चतर शिक्षण संस्थानों के अनुरूप होगी। सार्वजनिक और निजी उच्चतर शिक्षण संस्थाओं के बीच अपेक्षानुरूप किसी तरह का भेद नहीं किया जाएगा। 18.9 इस तरह के परिवर्तन के लिए मौजूदा संरचनाओं और संस्थानों के लिए यह आवश्यकता होगी कि वे खुद को सुदृढ़ कर सकें और तरह-तरह की विकास क्रमिकता से गुजर सकें। कार्यों के पृथक्करण का मतलब होगा कि एच ई सी आई के तहत प्रत्येक अंग को एक नई एकल भूमिका पर ले जाया जाएगा, जो नई नियामक योजना में प्रासंगिक, सार्थक और महत्वपूर्ण है। 18.10 विनियमन के लिए सभी स्वतंत्र संरचनाओं का कार्यकरण नियमन यानी एन एच ई आर ए मान्यता, एन ए सी निधियन, एच ई जी सी और अकादमिक मान्यता यानी जी ई सी एक वृहद और स्वायत्त निकाय एच ई सी आई सार्वजनिक प्रकटीकरण नीति पर आधारित होगा और अपने कार्यदक्षता और पारदर्शिता को सुनिश्चित करने के लिए और मानव इंटरफेस कम करने के लिए अधिक से अधिक प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल करेंगे। बुनियादी सिद्धांत यह होगा कि प्रौद्योगिकी के इस्तेमाल से पहचान मुक्त और पारदर्शी नियामक हस्तक्षेप किया जा सके। कड़े कदम के साथ कठोर अनुपालन उपायों को सुनिश्चित किया जाएगा, जिसमें अनिवार्य जानकारी के गलत प्रकटीकरण के लिए दंड की सिफारिश भी शामिल है, ताकि उच्चतर शिक्षा संस्थानों को न्यूनतम मानदंडों और मानकों के अनुरूप बनाया जा सके। एच ई सी आई खुद इसके चारों अंगों के बीच किसी प्रकार के विवाद का निपटारा करेगा। एच ई सी आई एक स्वतंत्र निकाय होगा जिनमें प्रासंगिक क्षेत्रों में काम कर रहे सत्यनिष्ठ, प्रतिबद्ध, उच्चतर श्रेणी के विशेषज्ञ होंगे, जिनके पास सार्वजनिक सेवाओं में योगदान देने का विशिष्ट अनुभव होगा।
एचईसीआई का भी खुद का अपना एक छोटा स्वतंत्र निकाय होगा, जिसमें उच्चतर शिक्षा में प्रसिद्ध सामाजिक सरोकारों वाले विशेषज्ञ शामिल होंगे, जो एचईसीआई की सत्यनिष्ठा और प्रभावी कार्यकुशलता को संचालित करेंगे और इसकी निगरानी करेंगे। एचईसीआई के भीतर कार्य निष्पादन हेतु उपयुक्त प्रक्रिया का निर्माण किया जाएगा, जिसमें अधिनिर्णय भी शामिल है। 18.11 नए गुणवत्तापूर्ण उच्चतर शिक्षण संस्थानों को स्थापित करना भी बहुत आसान हो जाएगा। साथ ही यह भी सुनिश्चित करना होगा कि ये जन सेवा के भाव से दीर्घावधि के लिए वित्तीय सहायता के साथ स्थापित किए गए हैं। केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा बेहतरीन प्रदर्शन करने वाले उच्चतर शिक्षण संस्थान को अपने संस्थानों का विस्तार करने के लिए मदद मिलेगी और इससे बड़ी संख्या में छात्रों और संकायों के साथ-साथ विषयों और कार्यक्रमों का विस्तार हो सकेगा। उच्चतर शिक्षण संस्थानों का गुणवत्तापूर्ण एवं उच्चतर शिक्षा तक पहुँच का विस्तार करने के उद्देश्य से उनके लिए सार्वजनिक परोपकारी साझेदारी मॉडल भी शुरू किए जा सकते हैं।
पृष्ठ संख्या उनासी।
शिक्षा के व्यावसायीकरण को रोकना। 18.12 नियंत्रण एवं संतुलन से युक्त विविध तंत्र उच्चतर शिक्षा के व्यावसायीकरण को रोक पाएँगे। यह नियामक अभिकरण की प्रमुख प्राथमिकता होगी। सभी शिक्षण संस्थान लाभ के लिए नहीं, संस्था पर लागू लेखा परीक्षा और प्रगटीकरण के मानक व्यवस्था का पालन करेंगे। यदि कोई अधिशेष होगा तो उसे शिक्षा क्षेत्र में पुनर्निवेश किया जाएगा। इन सभी वित्तीय मामलों का पारदर्शी सार्वजनिक प्रगटीकरण होगा, जिसमें आम जनता के लिए शिकायत निवारण तंत्र की सहायता ली जाएगी। एन ए सी द्वारा विकसित प्रत्यायन प्रणाली इस प्रणाली पर एक पूरक जाँच प्रदान करती है और एन एच ई आर सी इसे अपने नियामक उद्देश्य के प्रमुख आयाम के रूप में देखेगा। 18.13 सार्वजनिक और निजी सभी उच्चतर शिक्षण संस्थानों को इस नियामक व्यवस्था में बराबर माना जाएगा। नियामक व्यवस्था शिक्षा में निजी परोपकारी प्रयासों को प्रोत्साहित करेगा। सभी विधायी अधिनियमों के लिए सामान्य राष्ट्रीय दिशा निर्देश होंगे, जिनसे निजी उच्चतर शिक्षण संस्थानों की स्थापना की जाएगी। ये सामान्य न्यूनतम दिशा निर्देश ऐसे सभी अधिनियमों को निजी उच्चतर शिक्षण संस्थानों को स्थापित करने में समर्थ बनाएँगे और इस प्रकार निजी और सार्वजनिक उच्चतर शिक्षण संस्थानों के लिए सामान्य मानकों को नियत करेंगे। इन सामान्य दिशा निर्देशों में सुशासन, वित्तीय स्थिरता और सुरक्षा, शैक्षिक परिणाम और प्रगटीकरण की पारदर्शिता शामिल होगी।
18.14 परोपकार और जनहितैषी मंशा रखने वाले निजी उच्चतर शिक्षण संस्थानों को फीस निर्धारण के प्रगतिशील शासन के माध्यम से प्रोत्साहित किया जाएगा। विभिन्न प्रकार के संस्थानों के लिए उनके प्रत्यायन के आधार पर फीस की एक उच्चतर सीमा को तय करने के लिए एक पारदर्शी तंत्र विकसित किया जाएगा ताकि निजी संस्थानों पर प्रतिकूल प्रभाव न पड़े। यद्यपि तय नियमों और वृहद नियामक व्यवस्थाओं के आलोक में अधिकाधिक छात्रों को फ्रीशिप और छात्रवृत्ति प्रदान करने के लिए निजी उच्चतर शिक्षा संस्थानों को प्रोत्साहित किया जाएगा। निजी उच्चतर शिक्षण संस्थानों द्वारा निर्धारित सभी फीस और शुल्क पारदर्शी रूप से और पूरी तरह से बताए जाएँगे और किसी भी छात्र के नामांकन के दौरान इस फीस या शुल्कों में कोई मनमानी वृद्धि नहीं होगी। शुल्क निर्धारण की यह व्यवस्था उच्चतर शिक्षा संस्थानों को अपनी सामाजिक जिम्मेदारियों के निर्वहन के साथ कुछ हद तक निवेश की भरपाई सुनिश्चित करनी होगी।
अभी आप सुन रहे थे राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 भाग दो, उच्चतर शिक्षा, अध्याय 18 उच्चतर शिक्षा की नियामक प्रणाली में आमूलचूल परिवर्तन। वाचन स्वर अजीत होरो, निर्माण सहयोग जगबंधु जाना, मीनाक्षी कुकरेती और तनु गुप्ता। निर्माण वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.